Hello everyone, welcome to Level Up Learning. My name is Simran Gumber. आज की ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मैं आपके प्रोजेक्ट की लेटेस्ट गाइडलाइंस के बारे में बताने वाली हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो 28 अक्टूबर 2022 को ही ये गाइडलाइंस आई है। इंग्लिश मीडियम में क्या गाइडलाइंस है, हिंदी मीडियम में भी समझाऊंगी। उसके बाद हिंदी वालों को कौन कौन से एनेक्सर्स अटैच करने हैं, उसके बाद इंग्लिश वालों को कौन कौन से एनेक्सर अटैच करने हैं, प्रोजेक्ट बन जाने के बाद उसकी स्पीड पोस्ट करना है प्रोजेक्ट को या ऑनलाइन पोर्टल पे अपलोड करना है। अगर ऑनलाइन पोर्टल पे अपलोड करना है तो वो कैसा लिंक है, मतलब कहाँ पर प्रोजेक्ट में अपलोड होगा, सब का सब बिल्कुल डिटेल में समझाने वाली हूँ, बिना किसी टेंशन के, बिना किसी देरी के। तो वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक देखना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट छूटे नहीं। मैं अपनी तरफ से जो भी मुझे लगता है कि आपको पता होना चाहिए, गाइडलाइंस में समझा होना चाहिए, वो समझाने की कोशिश करूंगी। अब क्या है, जब ये आई गाइडलाइंस, तो गाइडलाइंस आई, ये पीडीएफ आई, तो बहुत से बच्चे तुम खुद भी पढ़ लोगे और बहुत से लोग तुम्हें ये पढ़कर बता भी देंगे, लेकिन मैं मैं आपको इन गाइडलाइंस के अंदर क्या मेन पॉइंट्स है वो मेन पॉइंट्स बताने वाली हूँ कि देखो ये चीज इस जगह पर ये ये लिखी है तो ये करना जरूरी है। हिंदी मीडियम वाले, इंग्लिश मीडियम वाले कोई भी टेंशन नहीं लेगा, दोनों मीडियम में समझाने वाली हूँ। न्यू गाइडलाइंस आई हैं बिल्कुल 28 अक्टूबर 2022 को। डरने वाली कोई बात है नहीं, टेंशन वाली कोई बात है नहीं कि मैम क्या है गाइडलाइंस में, कैसे बनाना है कैसे नहीं, कोई टेंशन की बात नहीं है। अब अब के बाद जो भी बच्चे प्रोजेक्ट सबमिट करेंगे, चाहे वो दिसंबर 2022 सेशन टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए सबमिट कर रहे हैं, यानी कि दिसंबर में अपने एग्जाम देने वाले हैं, या फिर जुलाई या जून 2023 में एग्जाम देने वाले हैं, यानी कि जिन बच्चों ने जनवरी 2022 सेशन में एडमिशन लिया था उनके एग्जाम है दिसंबर 2022 में, वो भी इन गाइडलाइंस को फॉलो करके प्रोजेक्ट बनाएंगे। जिन बच्चों ने जुलाई 2022 सेशन में एडमिशन लिया है और उनके एग्जाम जून 2023 में होंगे, वो भी इस गाइडलाइन को फॉलो करके प्रोजेक्ट बनाएंगे। या फिर जिन्होंने पहले प्रोजेक्ट सबमिट करा था लेकिन किसी कारण प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो गया या पास नहीं हुए, रीसबमिट करना है, वो भी इस चीज को फॉलो करेंगे। ठीक है जी, कोई टेंशन की बात नहीं है। जो बच्चे ऑलरेडी अपना प्रोजेक्ट सबमिट कर चुके हैं वो कृपया करके टेंशन छोड़ देना कि हमने ये करा था, वो करा था, ये नहीं करा, वो नहीं करा। जो चीज जो बच्चे सबमिट कर चुके हैं वो बात डिफरेंट है। अब ये गाइडलाइंस न्यू गाइडलाइंस आई है, आगे आने वाले बच्चे इनको फॉलो करेंगे। ठीक है जी। अब इसमें एक तो मेन चीज बताई गई है, अगर तो देखो ये क्या कह रहे हैं, पेज एक से लेके तेईस तक इंग्लिश में डॉक्यूमेंट है, फिर चौबीस से लेके चौवालीस तक हिंदी में डॉक्यूमेंट है। अगर तो पूरा का पूरा मैं यहाँ पर आपको ये पीडीएफ पढ़ के समझाने लगी तो तो कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि आप कहोगे मैम ये पीडीएफ तो हमने भी पढ़ ली है, ये तो मैं हमारे Telegram Channel पे भी डाल दूंगी, वहां से भी आप पढ़ सकते हो। तो मेरा काम है आपको इसके अंदर जो भी मेन मेन चीजें हैं वो समझाना और ये बता देना कि कौन कौन से एनेक्सचर अटैच होंगे। ठीक है जी। अब यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखो ऐसे ये गाइडलाइंस है, इसमें हम नीचे जाते हैं तो ये कहते हैं पहली बात, यहाँ जाओ, पहली बात तो ये कहते हैं कि ये सिर्फ कुछ चेंजेस के लिए गाइडलाइंस दी गई है। प्रोजेक्ट इसके बेसिस पे नहीं बनेगा, प्रोजेक्ट बनेगा जो आपके घर DECE 4 project manual परियोजना कार्य की बुक आई है उस पे बेस्ड आपका प्रोजेक्ट बनेगा। जैसा कि अभी तक की मैंने बहुत सी वीडियोस में बताया है, पहले चरण में क्या करना है, दूसरे चरण में क्या करना है, तीसरे चरण में क्या करना है, फेज वन में क्या करना है, टू में क्या करना है, थ्री में क्या करना है, बिल्कुल वही का वही रहेगा, कोई टेंशन की बात है नहीं। चेंजेस किस चीज में है? चेंजेस एक तो इस चीज में है, एनेक्सचर्स में थोड़े से अपडेट्स हुए हैं। क्या अपडेट्स हुए हैं वो भी टेंशन की बात नहीं है। जो हम लोगों ने एनेक्सचर मैंने चैनल पे डाले हुए हैं, यूट्यूब वीडियो भी डाली हुई है कि एनेक्सचर कैसे फिल होंगे, उसका लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उसमें बिल्कुल करेक्ट तरीके से बताया हुआ है एनेक्सचर कैसे भरे जाएंगे, वही के वही एनेक्सचर अब भी लग रहे हैं, कोई दिक्कत की बात है नहीं। लेकिन यहाँ पर इन्होंने अनिवार्य कर दिया है कि बच्चे अपनी वीडियो बनाकर जरूर डालेंगे, यानी कि दूसरे और तीसरे चरण में आप जो जो एक्टिविटीज करवा रहे हो, पहले तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि इन्होंने कहाँ लिखा है कि आपको वीडियो बनानी है। ठीक है, यहाँ पे थर्ड पॉइंट देख सकते हो, एक सेकेंड, थर्ड पॉइंट अत्यंत महत्वपूर्ण क्या है, प्रोजेक्ट वर्क के दौरान किए गए कार्य के वीडियो को अपलोड करना। तो पहले चरण की तो कोई वीडियो नहीं बनेगी, पहले चरण में तो आपको टीचर को ऑब्जर्व करना है पांच दिन, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन दूसरे चरण में तीस एक्टिविटीज आप करवाओगे, कितने दिनों में? बीस दिनों में आप तीस एक्टिविटीज करवाओगे, तो आपको वो तीस एक्टिविटीज की वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डालनी है। ठीक है जी। मैम वीडियोस कैसे बनानी है? आप एक एक्टिविटी करवा रहे हो, उस एक्टिविटी को करवाते हुए कि कोई भी पांच मिनट की वीडियो बनानी है जिसमें आप दिख रहे हो, बच्चे दिख रहे हैं, आपने वो एक्टिविटी कैसे करवाई, वैसे वीडियो बनानी है। अब कोई बच्चा कहेगा मैम हमें तो समझ ही नहीं आ रहा कैसे वीडियो बनानी है, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने चैनल पे वीडियो डाल रखी है जो कि एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है जिसमें मैंने लिखा हुआ है प्ले स्कूल वीडियोस, उसके अंदर मैंने कुछ अपनी सैंपल वीडियोस डाली हुई हैं कि मछली जल की रानी मैं पढ़ा रही हूँ या रेड कलर के बारे में पढ़ा रही हूँ, वो देखकर आपको आइडिया लग जाएगा what is the best way to make video. पांच मिनट की ऐसे वीडियो बनानी है आपको थर्टी एक्टिविटीज की, यानी कि कितनी वीडियोस हो गई, थर्टी वीडियोस हो गई, डन हो गया।
तीसरे चरण में क्या करते हैं, पहले पांच दिन का करिकुलम बनाते हैं। पांच दिन के करिकुलम की तो वीडियो नहीं बनेगी, लेकिन एक दिन में मिनिमम तीन या मैक्सिमम चार एक्टिविटीज करवानी होती है। मान लो आपने तीन एक्टिविटीज भी करवाई, ठीक है, तो तीनों एक्टिविटीज की पांच पांच मिनट की वीडियो बनेगी। इन द सेम वे पांच दिन का काम है, एक दिन में तीन एक्टिविटीज करवा रहे हो तो पांच दिन में पंद्रह एक्टिविटीज हो जाएंगी, तो पंद्रह वीडियोस वो हो गई। पहले की तीस, बाद की पंद्रह, टोटल वीडियोस कितनी हो गई फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव वीडियोस आपको पांच पांच मिनट की बनाकर यूट्यूब पर अपलोड करनी है। यूट्यूब पे अपलोड करके कैसे उसका लिंक जनरेट होगा, कैसे पोर्टल पे डालना है, सबकी वीडियो मैंने चैनल पर डाली हुई है। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं सबके लिंक डाल दूंगी ताकि ये वीडियो एक कंबाइंड वीडियो का काम करे जिसके लिंक में डिस्क्रिप्शन में आपको सारी की सारी वीडियोस मिलती रहे। ठीक है, बाकी हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लेना, वहां से आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो अब पता चल गया आगे आने वाले बच्चों के लिए वीडियोस बनाना जरूरी है, वीडियो बनाना जरूरी है, तो आप वीडियो जरूर बनाओगे। पहली बात हो गई बिल्कुल डन। दूसरी बात, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि मैम इसमें ना अभी भी गिवन है कि अगर आप आपके एरिया में प्री स्कूल बंद है तो आप ऐसे ऐसे मॉडिफिकेशन करके प्रोजेक्ट बना सकते हो। अगर मेरी पर्सनल राय मानो, अगर आपको लगता है कि मैं समझदार हूं और मैं सही राय दूंगी तो मैं आपको सही राय दे रही हूं, ऐसा मत बनाना, क्योंकि अब कोविड जा चुका है, इंडिया के सारे स्कूल्स, मतलब इंडिया का कोई भी स्टेट हो वहां पर प्ले स्कूल्स ओपन हो चुके हैं, कोई भी अब ऐसा नहीं है जो कोविड के कारण बंद हो और कि आपके एरिया में कोई भी स्टेट के स्कूल्स बंद हो। तो आप ऐसे ही रिस्क लेने वाला काम है कि आपको मैं घर पे प्रोजेक्ट बना के सबमिट कर दूंगी और वो चल जाएगा, क्योंकि जो आपका प्रोजेक्ट चेक कर रहा है उन्होंने साफ साफ लिखा है। मतलब इनफैक्ट जब मैं आपके लिए कोई वीडियो लेकर आती हूँ, मैं एक एक डिटेल को पढ़कर आती हूँ, तो ये एक एक डिटेल में मैंने कहीं पढ़ा है, उन्होंने लिखा है, क्या लिखा है कि अगर आप प्ले स्कूल वाली एक्टिविटीज आप ये कंसिडर कर रहे हो कि प्ले स्कूल बंद है और आप घर पे प्रोजेक्ट बना रहे हो, तो आपको प्रूफ अटैच करना होगा किस चीज का कि आपके एरिया में प्ले स्कूल बंद है। कैसे प्रूफ अटैच करोगे? गूगल पे सर्च करके हर किसी को पता चल जाता है कि कौन से एरिया में प्ले स्कूल खुले हैं या बंद। तो ऐसा मत करना, सब स्कूल ट्रेनिंग वाला प्रोजेक्ट ही बनाएंगे। मेन बड़ी डिफरेंट चीज क्या थी, यही थी कि वीडियो बनानी है या नहीं बनानी, बच्चों को थी बहुत कंफ्यूजन। अब इन्होंने लिख कर दे दिया है कि वीडियो बनानी है, तो अब आगे जो भी बच्चे जो पहले सबमिट कर चुके हैं वो छोड़ दे कहानी, वो डिफरेंट चीज है। जो चीज एक बार सबमिट हो गई वो डिफरेंट चीज है, वो उनका जब सबमिट होगा, उनका चेक होगा तो देखा जाएगा कि इस डेट से पहले आया है उनका प्रोजेक्ट, तो ये चीज कंसिडर करनी है या नहीं। अब आगे आने वाले बच्चे देखो कि ये गाइडलाइन अट्ठाईस अक्टूबर को आई है, उसके बाद अब जो बच्चे सबमिट कर रहे हैं या आगे बनाकर सबमिट करेंगे, न्यू गाइडलाइंस को फॉलो करें। ठीक है जी, पहली बात। इसके अंदर क्या लिखा है, ये सारी कहानी क्या क्या मॉडिफिकेशंस आई हैं एनेक्स्टर्स में और कौन कौन सा लगाना है। पढ़कर हो जाओगे कंफ्यूज कि कहाँ से कौन सा एनेक्स्टर लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, बता देंगे क्या करना है। इंग्लिश में भी देख लो, very important. Recording of work done during project work, uploading the same. Videos बनानी है और उसे यूट्यूब पर अपलोड करनी है। ठीक है जी, यहाँ पे भी एक और चीज लिखा हुआ है, वही ये चीज मैं आपको बता रही थी कि अगर आप कहते हो कि मेरी एरिया में प्ले स्कूल बंद है तो आपको कोई प्रूफ अटैच करना होगा। ठीक है, लास्ट डेट ऑफ सबमिशन पे आ जाते हैं और सारी चीजें समझाते जाएंगे कि क्या है क्या नहीं। उससे पहले एक चीज ये भी है, क्या है तो बता देते हैं। थर्टी परसेंट और सेवेंटी परसेंट वाला बच्चों को बहुत कंफ्यूजन है। कैसे कंफ्यूजन है देखो, यहाँ पर इन्होंने बताया है evaluation weightage has been modified. क्या होता था थोड़े टाइम पहले, मतलब पिछले सेशन में भी चेंज हो गया था। पहले हमारा गाइड सेवेंटी परसेंट देता था, इग्नू वाला गाइड थर्टी परसेंट देता था। अब लेकिन ये चीज घूम गई है, हमारा गाइड थर्टी परसेंट वेटेज है और इग्नू के गाइड की सेवेंटी परसेंट की वेटेज है। मैंने जो अपने चैनल पे वीडियोस डाली हुई है कि एनेक्स्टर कैसे फिल होंगे, मैंने उसमें थर्टी के हिसाब से ही बताया है हमारे गाइड का, जो कि बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट करेक्ट है, आप उसको फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पूरी की पूरी ये पीडीएफ मैं हमारे Telegram Channel पे डाल दूंगी, बिल्कुल आराम से बैठ के चिल बैठ के पढ़ना चाहो पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो मेन चीजें थी मैंने आपको समझा दी, वीडियोस बनाना जरूरी है। ऑनलाइन कहाँ सबमिट हो रहा है प्रोजेक्ट, इस पोर्टल पे सबमिट हो रहा है। इस पोर्टल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उस डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगी, साथ में वो वीडियो का भी लिंक दे दूंगी जिसमें मैंने बताया हुआ है कि इस पोर्टल पे कैसे प्रोजेक्ट अपलोड होगा। यानी कि सब कुछ इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा कि कैसे आपको प्रोजेक्ट अपलोड करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो last date of project submission तीस नवंबर दो हज़ार बाईस लिखी हुई है। अगर आप इस पोर्टल पे ऑलरेडी रजिस्टर कर चुके हो तो ऑलरेडी रजिस्टर्ड पे लॉगिन खोल दोगे। पहली बार रजिस्टर कर रहे हो अपनी डिटेल्स तो यहाँ रजिस्टर पे दबाओगे, ऐसे वेबसाइट खुल जाएगी। अपना इनरोलमेंट नंबर लिखोगे, ईमेल लिखोगे, पासवर्ड, नेम लिखोगे, मोबाइल नंबर, अपनी एक फोटो खींच के लगाओगे, जैसे ऐसे मैं दिख रही हूँ ना फ्रंट फेस के साथ। इग्नू के I card की फोटो अपलोड करोगे, ये अंडरटेकिंग को पढ़ोगे, इस पे क्लिक करोगे ना, ऐसे अंडरटेकिंग खुल जाएगी, अंडरटेकिंग खुल जाएगी, उस पर टिक करोगे, सबमिट करोगे, अकाउंट बन जाएगा। फिर लॉगिन करोगे तो वो सा, <coughs> सारी की सारी चीजें धीरे धीरे हम आपको बताते रहेंगे। फिलहाल इसको हम यहाँ पर बैक कर देते हैं, ठीक है। हम आते हैं हमारे यहाँ पर एनेक्स्टर्स पर, जो हम आपको बता रहे थे। स्कूल ट्रेनिंग वाला प्रोजेक्ट बनेगा, थर्टी डेज का काम है। मेन इन्होंने यही बताया है कि प्रोजेक्ट की बुक फॉलो करो, वीडियोस बनाओ, यूट्यूब पर डालो, उसका लिंक पोर्टल में डाल देना, ठीक है जी। और क्या कहते हैं, इन्होंने यहाँ पर बताया हुआ है कि अगर आप हार्ड कॉपी सबमिट कर रहे हो प्रोजेक्ट की, अगर आप हार्ड कॉपी सबमिट कर रहे हो तो एक पेज लगाना, पहले आगे पेज लगाना, उस पर अपनी वीडियोस के लिंक लिख देना ताकि वो उस लिंक को जो इग्नू वाले हैं लिख कर चेक कर सके। ठीक है जी, ये बातें इन्होंने बोली थी। अब इन्होंने तो ये बातें बहुत थोड़ा मिक्स सी बोल दी थी तो बच्चे कंफ्यूज हो गए। कौन कौन सा एनेक्सचर लगाना है मैडम, कौन कौन सा नहीं बताना, सीधी सी बात तो मैं बता दो, हम तो बड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं, टेंशन हो रहे हैं। कोई बात नहीं, अभी तक भी जो बच्चे हमसे प्रोजेक्ट ले रहे थे, मतलब मान लो अगर आप हमसे DECE का Solved Assignment लेते हो तो हम आपको पूरा का पूरा Solved Assignment देते हैं with different activities, question paper देते हैं, फ्रंट पेज देते हैं, ताकि कहीं से आपको कुछ भी देखने की जरूरत ना पड़े। ठीक है जी। अब जैसे जो बच्चे हमसे प्रोजेक्ट लेते हैं तो हम उनको ब्लैंक एनेक्सचर्स की भी पीडीएफ देते हैं, साथ में मेरी वीडियो देते हैं, प्रोजेक्ट तो देते ही हैं पूरा का पूरा सॉल्व कि इस फेस में ये लिखना है, इसमें ये लिखना है, ऐसे करना है, वैसे करना है, ऐसे सबमिट होगा। साथ में ब्लैंक एनेक्सचर्स की पीडीएफ मिलती है और वीडियो मिलती है मेरी कि उन्हें भरना कैसे है, ताकि तुम सीधा इसका प्रिंट निकलवाओ, भर के सबमिट करवा सको, तुम्हें ढूंढना ना पड़े इधर से ये पेज लेना है, इधर से वो पेज लेना है। ठीक है, उनको तो कोई दिक्कत आती नहीं है, मतलब मेरे students I am really thankful, 90 plus marks लेकर आते हैं, 95 प्लस लेकर आते हैं। और Exam Preparation का कोर्स लेना चाहो, पीडीएफ लेना चाहो, वो भी Level Up Learning के कॉन्टेक्ट नंबर से ले सकते हो, बेस्ट मटेरियल मिल जाएगा। Back to the topic, back to the topic क्या है, अगर आप हिंदी मीडियम के बच्चे हो तो आपको एक तो ये लगाना है संशोधित संगलनक, संशोधित संगलनक वन ए, ये पूरा का पूरा भरना कैसे है डिटेल वीडियो चैनल पे डली हुई है, उसे देख लेना। ठीक है जी, ये हो गया। उसके बाद क्या लगाना है आपको, संशोधित संगलनक वन बी लगेगा। ठीक है जी, ये आपके इस, जो गाइडलाइंस आई है ना न्यू वाली, इसके अंदर गिवन है। उसके बाद लगेगा ये संगलनक सेवन क, ये वाला लगेगा। ठीक है जी, उसके बाद नीचे आ जाओ, नीचे क्या आएगा, अब आपके पास जो डीसी फोर की बुक आई है उसके अंदर से ये एनेक्सचर्स लगेंगे, तो अगर बुक आई है तो वहां से फोटोकॉपी करा सकते हो, अदरवाइज मैंने चैनल पे वीडियो डाली हुई है कि कैसे DECE की फोर की बुक्स डाउनलोड करें, वैसे बुक्स डाउनलोड करके ये पेजेस आप निकाल सकते हो। हमसे लेना चाहो तो हमसे ये सॉल्ट पीडीएफ ले सकते हो। संगलनक थ्री, इसके अंदर कैसे एक एक चीज, एक एक चीज के मार्क्स लगेंगे, यहाँ पे रिपोर्ट डे वन का, टू का, थ्री फोर फाइव, ऐसे प्रथम चरण के कैसे मार्क्स लगेंगे। ठीक है, प्रॉपर वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है, इसमें बताऊंगी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। दूसरे चरण के मार्क्स लगेंगे, तीसरे चरण के कैसे टोटल लगेंगे, और एंड में यहाँ टोटल आकर यहाँ पर टोटल निकाल के परसेंटेज बनेगी और यहाँ पर सारी कैलकुलेशंस होंगी। कैलकुलेशंस होने के बाद चेंज किया है क्योंकि ये बुक्स में पहले की प्रिंटिंग है, तो ये जो कह रहे हैं सेवेंटी परसेंट, इसको काट के पेंसिल से लिख देना क्या, थर्टी परसेंट।
ठीक है, और यहाँ पे मल्टीप्लाई भी आप किससे करोगे, थर्टी से। ठीक है, आप अपना x upon y into seventy नहीं करोगे, थर्टी करोगे। फिर से बता रही हूँ, थर्टी परसेंट है आपके गाइड की वेटेज, तो आप इसको थर्टी से मल्टीप्लाई करोगे। ये बुक्स की पहले की प्रिंटिंग है तो इसमें सेवेंटी परसेंट है, बट ध्यान रखना है सेवेंटी परसेंट है। इसमें गाइड आपके बारे में लिखेगा। ठीक है, उसके बाद ये इसका ख भाग है, ये इग्नू वाले फिल करते हैं। अटैच करना चाहो तो कर सकते हो ये पेजेस, नहीं भी अटैच करना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं है। भाग ग ख, इसके अंदर वही सेम चीजें ब्लैंक है। अब यहाँ पर क्या होगा, इग्नू वाले यहाँ पर मार्क्स देंगे और आपकी परसेंटेज निकालेंगे। हो गया हिंदी मीडियम का काम, बिल्कुल आसान। चलो जी इंग्लिश वाले देख लो। रिवाइज एनेक्सचर वन ए, क्या कह रहे हैं, रिवाइज एनेक्सचर वन ए, इसके अंदर सारी की सारी डिटेल्स फिल होंगी। चैनल नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगी वीडियो कैसे फिल होगा। फिर क्या होगा, रिवाइज एनेक्सचर वन बी, ठीक है जी, रिवाइज एनेक्सचर वन बी हो गया। नीचे जाओगे, ये जब आप हमसे सॉल्व प्रोजेक्ट लेते हो ना तो उसके साथ आपको पीडीएफ मिलती है, तो कोई टेंशन लेने की दिक्कत है नहीं। एनेक्सचर सेवन ए, इनको भरना कैसे है, कौन कौन गाइड हो सकता है, ठीक है, क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना, ऑनलाइन अपलोड नहीं कर पा रहे तो ऑफलाइन कहाँ सबमिट करना है, सब समझाते हैं। उसके बाद ये एनेक्सचर थ्री आपको डी सी फोर की बुक से मिलेगा, ठीक है, इसके अंदर आपको कैसे मार्क्स देने हैं सब बताते हैं। तो ये ऐसे ही मार्क्स लगेंगे, ठीक है, जैसे हमारे हिंदी में थे ऐसे ही उसका इंग्लिश वर्जन है, आप इंग्लिश वर्जन देख सकते हो। एक एक चीज के मार्क्स है, देख रहे हो, ये नहीं है कि कुछ भी लिखकर आ जाओगे और पास हो जाओगे, हर चीज को देखा जाएगा। और फिर आपको पता है ये बुक के अंदर पुरानी प्रिंटिंग है तो सेवेंटी परसेंट लिखा है, सेवेंटी की जगह कितनी होएगी, थर्टी। तो आप यहाँ पे एक्स अपॉन वाई के बाद मल्टीप्लाई करोगे थर्टी से, क्योंकि हमारे गाइड की परसेंटेज थर्टी है। यहाँ पर गाइड आपके बारे में कुछ प्यारी प्यारी सी अच्छी अच्छी सी बातें लिखेंगे, ठीक है। फिर सेक्शन बी ये ब्लैंक रहेगा, ठीक है जी, ये इग्नू वाले भरेंगे। अटैच करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत की बात है नहीं, ठीक है। तो ये देखो, ये ऐसे मैं आपको एक बार ऐसे दिखा दूं ताकि आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। अब क्या होगा, गाइडलाइंस आई, ये गाइडलाइंस आई कब आई है, बिल्कुल लेटेस्ट वाली गाइडलाइंस है, अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को आई है। मेन मुद्दे की बात तुम्हें क्या क्या समझनी है, जो बच्चे जनवरी दो हज़ार बाईस वाले हैं जो अब सबमिट करेंगे, जो सबमिट कर चुके हैं वो कृपया टेंशन लेने छोड़ देना, वो सबमिट कर चुके हैं उनका डिफरेंट चीज है। ये अब जो सबमिट करेंगे उनके लिए है। जून दो हजार, सॉरी जुलाई दो हज़ार बाईस में जिन्होंने एडमिशन लिया है और पेपर जून दो हज़ार तेईस में देने हैं, उन सबको ये प्रोजेक्ट की गाइडलाइंस फॉलो करनी है। वही है जो डी सी फोर बुक के हिसाब से प्रोजेक्ट बनता है और मैंने चैनल पे सैंपल्स डाले हुए हैं। नई चीज क्या है, वीडियो बनानी कंपलसरी करी हुई है इन्होंने, तो वीडियो बनाकर यूट्यूब पे डालनी है, फिर उसके लिंक कॉपी करने हैं। और ये वाला जो पोर्टल है इस वाले पोर्टल पर क्या होगा, आप अपने प्रोजेक्ट को अपलोड करोगे। जैसे बनाते हैं ना हम फेसबुक की आईडी बनाते हैं, पहले रजिस्टर करते हैं, फिर लॉगिन करते हैं, फिर डीपी लगाते हैं, ये सारी डिटेल्स भरते हैं। वैसे ही आप अपना प्रोजेक्ट यहाँ पर अपलोड करोगे। एक एक चीज को कैसे करना है उसकी वीडियो नीचे अटैच कर दूंगी मैं, ठीक है जी। ये इग्नू की वेबसाइट से आपको लिंक मिल जाएगा, चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी मैं। और क्या था, रिवाइज एनेक्सर्स में थर्टी परसेंट हो गई है गाइड की वेटेज, कौन कौन से एनेक्सर लगाने हैं उसकी अलग से पीडीएफ मिल जाएगी। टेंशन की कोई बात है नहीं, न्यू गाइडलाइंस आई और टेंशन तुमने ऐसे ले ली, मैम प्रोजेक्ट की गाइडलाइंस आ गई, क्या होगा क्या नहीं। कुछ चेंजेस नहीं है, थोड़ा बहुत वीडियो को कंपलसरी कर दिया है या ये बता दिया है कि आपको पोर्टल पे अपलोड करना है, वीडियो के लिंक्स डालने हैं, that's it. Last date of submission तीस नवंबर है, बिल्कुल टेंशन मत लो, आराम से सब हो जाएगा। बाय चांस कोई बच्चा थर्टी नवंबर तक प्रोजेक्ट नहीं भी सबमिट कर पाता, कोई बात नहीं, आप फिर भी पेपर दे सकते हो, अपने पेपर देना आराम से और उसके बाद सबमिट कर देना। बाद में सबमिट करोगे तो हो सकता है नेक्स्ट सेशन में उसके मार्क्स लग जाए, लेकिन मार्क्स लग जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। आप प्रोजेक्ट बिना सबमिट करे भी पेपर दे सकते हो, लेकिन असाइनमेंट पहले सबमिट होने जरूरी है। पेपर भी आ रहे हैं, पेपर की तैयारी में भी लग जाओ। अगर हमसे एग्जाम प्रिपरेशन का कोर्स लेना चाहो, ठीक है, जिसके अंदर मेरी पढ़ाते हुए की वीडियोस मिलेंगी, पीडीएफ मिलेंगी, या फिर क्या लेना चाहो, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की पीडीएफ लेना चाहो, या फिर सॉल्ड असाइनमेंट किसी को लेने हैं, प्रोजेक्ट लेना है, जो कि आपको 90 प्लस, 85 प्लस, मतलब इतने अच्छे मार्क्स दिलवाएगा कि आपका दिल खुश हो जाएगा, क्योंकि इतने मेहनत से हमने कंटेंट बनाए हैं, इतनी मेहनत से एक एक चीज सॉल्व की गई है, जो कि डेफिनेटली आपको मदद करेगा। All the very very best. अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखना, ताकि हम आपकी मदद के लिए ऐसे ही प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। वीडियो को लाइक कर देना, तुम लोग हमेशा भूल जाते हो। कमेंट करके बता देना कि ये वीडियो कैसी लगी और कैसी चल रही है तुम्हारी एग्जाम की तैयारी। All the very very best. मेहनत करने वालों को सफलता जरूर मिलती है, तो तुम बस मेहनत करते रहो, सफलता हमेशा अपने आप तुम्हारे पास आ जाएगी। Thank you.